Hello friends, how are you. आज का टॉपिक है कि जब हमारे अपने ट्विन की याद आती है तो क्या करें, कैसे उन चीज़ों को हैंडल करें जब आप बहुत ज़्यादा परेशान हो अपने पार्टनर को लेकर, अपने ट्विन को लेकर। या उससे पहले मैं आप सबसे ये कहना चाहती हूँ कि बहुत सारे मैसेजेस आपके आए थे कि मैम आप वीडियोस बनाइए। आज भी बहुत इंटेंशनली एक सोल सिस्टर ने मुझे बताया कि आपके वीडियोस बहुत इम्पोर्टेंट है और आपका गाइडेंस भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एंड मुझे ऐसा लगा कि जैसे कि अब समय आ गया है कि मुझे फिर से वीडियोस बनाना चाहिए। माँ दुर्गा का ये संकेत समझ में आया। काफ़ी सोल सिस्टर्स पूछते रहती थी कि आप क्यों नहीं बना रहे वीडियोस। इसका आंसर समय पे आपको भी पता चल जाएगा। जब कोई भी चीज़ खुलासा होना होगा तब होगा डिवाइन टाइम पे। आज मैं वीडियोस बना रही हूँ और ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जब आप बहुत ज़्यादा परेशान होते हो अपने पार्टनर को लेकर, बहुत दुखी होते हो, ये जर्नी जो है एक ट्रू लव की है और ट्रू लव में ये परेशानियाँ तो होती ही रहती हैं कि अपने पार्टनर को याद करके रोना धोना और ये सारी चीज़ें होती हैं। यहाँ तक कि किसी किसी डीएफ को या डीएम को अपनी पार्टनर की याद में हार्ट चक्रा तक के पेन होने लगता है और उस पर मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाया है, आप सबने उसको बहुत सराहा है और रियली आपने करा और उसका रिज़ल्ट भी मिला जैसे मैंने बताया था आपको, वैसा ही किया और आप सबने कमेंट में ये बताया कि हाँ ये वर्क किया। जब भी हार्ट चक्रा में पेन हो तो क्या करें। उसी प्रकार से आज जो है अपने पार्टनर की बहुत याद आ रही है, बहुत याद आ रही है। हो सकता है वो पॉजिटिव तरीके से याद आ रही है, हो सकता है वो नकारात्मक रूप से याद आ रही है। जब मैंने माँ से पूछा कि आज का टॉपिक क्या होना चाहिए तो मुझे इंट्यूशन हुआ कि इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, इसीलिए आज मैं आपको इस टॉपिक पे वीडियो बना रही हूँ। जब भी आपके पार्टनर की याद आए, हो सकता है आप बहुत नकारात्मक रूप से जब आप बिछड़े थे उस समय को याद कर रहे हो और बहुत परेशान हो रहे हो।
तो इसीलिए हमेशा याद रखिए, कभी भी अपने पार्टनर की याद आई है, वो आपका ट्विन है। इस सच्चाई को हमेशा याद रखिए। अगर वो आपका ट्विन है या आपको कंफर्म है तो इस बात को याद रखिए कि वही आप हो। उन्होंने जो उस समय जब आपको हर्ट किया था, जितना आप हर्ट हुए थे उससे कहीं ज़्यादा वो खुद भी हर्ट हुए थे, और उनके अंदर में भी वही घाव है जो आपके अंदर है। And he is your mirror ना, एग्जैक्ट मिरर। आप जितना ज़्यादा उनकी उन्हीं बातों को याद करोगे जिस वक्त आपको हर्ट मिला था, उतने ही ज़्यादा वो भी उन्हीं बातों को याद करेंगे। उन चीज़ों को याद न करते हुए आप उन मीठे पलों को याद करें जो आपको मेमोरेबल है, बहुत पॉजिटिव है, या जो चीज़ें आप महसूस करना चाहते हो उनके साथ में, जो चीज़ें आप बिताना चाहते हो उसको प्रेजेंट टेंस में आप फील करें कि जैसे कि वो आपके साथ है, बैठे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। ये शिव शक्ति जर्नी है, बिल्कुल प्योरिटी वाली। मैंने यहाँ पे जितने भी तस्वीर लगाए हैं उस तरीके के आप विजुअलाइजेशन कर सकते हो। पर्टिकुलरली लव वाइब्रेशन सेंड करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने पार्टनर का प्यार चाहते हो तो आपको भी उन्हें प्यार देना होगा। उसके बदले वो जो स्टॉक करना होता है ना कि वो किससे बात कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें करने से क्या होगा ना, दुख के अलावा और कुछ नहीं मिलने वाला है। उन पलों को याद करो जिन पलों में आप बहुत अच्छा खुश रहा करते थे। अगर ऐसा कुछ भी याद नहीं आ रहा और तो आप टेंशन ना लें, आप प्रेजेंट में उन पलों को याद करें जो पल आप बिताना चाहते हो उनके साथ, और प्रेजेंट में आप फील करें कि जैसे कि उस पल को आप इस वक्त जी रहे हो। इतना तो आप कर ही सकते हो क्योंकि वो आपका पार्टनर है, वो आप ही हो। हमेशा याद रखिए, भले ही हम अलग-अलग जिस्म में, अलग-अलग शरीर में रह रहे हैं, परंतु वो तो मैं ही हूँ ना। जब भी आप उनको अलग समझोगे अपने आप से, अलग व्यक्ति समझोगे, तब तक के आप प्यार महसूस करने में कमी महसूस करोगे। जब ये महसूस करना शुरू कर दोगे कि वो मैं ही हूँ, तब आप फिर नहीं होंगे इन चीज़ों में, तब आप बहुत ही अच्छा फील करोगे।
बहुत बार होता है कि निगेटिविटी का अटैक होता है इस जर्नी में, और मैंने इसके पहले के वीडियोस में बताया है, कई बार आपको ऐसा लगेगा कि वो मेरा सच में ट्विन है या नहीं। कई बार ऐसी चीज़ें होंगी और ये कब कब होगा, जब भी आप किसी ऐसे लो वाइब्रेशनल व्यक्ति से मिलोगे या फिर लो ऑरा में रहोगे या निगेटिविटी के अटैक में रहोगे, ऑरा क्लीनिंग या प्रोटेक्शन नहीं लोगे, तब तब ये चीज़ें होंगी। याद रखिए, अपने पार्टनर के तरफ ट्वेंटी फोर बाई सेवन याद नहीं करना है उनको, लेकिन हाँ एटी परसेंट खुद पे फोकस करते हुए ट्वेंटी परसेंट उनके लिए पॉजिटिव सोचिए। ट्वेंटी परसेंट मतलब ट्वेंटी परसेंट दिन में अपना ट्वेंटी परसेंट का समय जो है उसकी बात कर रही हूँ, ना कि सिर्फ ट्वेंटी परसेंट आप उनके लिए अच्छा सोचो ऐसा बोल रही हूँ। मेरा कहने का मतलब है कि आप अपने ऊपर ज़्यादा फोकस करें और अपने पार्टनर के ऊपर थोड़ा कम समय दें, लेकिन जब भी फोकस करें उन पे बहुत पॉजिटिवली हंड्रेड परसेंट वो आप ही हो, वो आपका ही है, इतना हमेशा याद रखना। अपने माइंड में पूरी तरह से क्लैरिटी लेके आइए कि वो मैं ही हूँ और वो मेरा ही है। जब इस चीज़ में आपको क्लैरिटी आ जाएँगी ना पूरी तरह से, कोई डाउट के बिना, तब आपके पार्टनर के अंदर भी क्लैरिटी आएँगी। लेकिन ध्यान रखना कि आपके पार्टनर के लिए प्रॉपरली आप प्रोटेक्शन ले रहे हो। Protection shield, psychic protection shield normal souls को भी लेने के लिए कहा जाता है, आपको पता है ये बात। तो आपके पार्टनर तो एम्पैथ हैं, आप भी एम्पैथ हो। सारी निगेटिव एनर्जीज को रिमूव करके प्रॉपरली साइकिक प्रोटेक्शन लेना बहुत ज़रूरी है, वो भी नॉर्मल तरीके से नहीं, बहुत अच्छे से। बहुत पहले, तीन चार साल पहले मैंने ये प्रोटेक्शन गाइडेड मेडिटेशन बनाया था, negativity removing and protection shield, and बहुत अच्छे रिजल्ट है उसके। प्रत्येक व्यक्ति ने उसको, जिन्होंने भी मेरे से परचेस करके किया था, उनके सबके फीडबैक है मेरे पास कि सबको अच्छा रिजल्ट मिला है। मैं कोई प्रमोशन या फिर इसके बारे में ये नहीं बोल रही हूँ कि आप परचेस करो ही, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है, इसके लिए बता रही हूँ। This is a very important for everyone. आप खुद से कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, जो लोग खुद से नहीं कर सकते हैं वो लोग गाइडेड मेडिटेशन का सहारा भी ले सकते हैं, ये मैं कहना चाह रही हूँ। इतने सालों के बाद, लगभग मैंने डेढ़ साल से ज़्यादा हो गया आई थिंक, तब से मैं वीडियोस नहीं बनाई थी।
और इसका बहुत बड़ा कारण था और आज मुझे वापस बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली इंट्यूशन हो रहा था कि मैं वापस आऊँ और आप सबकी मदद करूँ, क्योंकि सोल सिस्टर्स पूछ भी रही थी काफ़ी वक्त से और आज जो सोल सिस्टर्स ने मुझे पूछा, सोल सिस्टर ने, एक सोल सिस्टर ने, कि आप वीडियोस बनाइए, कोई वीडियोस हमारे लिए प्रॉपरली गाइडेंस नहीं मिल रहा है, ज़्यादा कोई वीडियोस बना भी नहीं रहे हैं, सब लोग अपने अपने लाइफ में शायद बिज़ी हैं, इस तरीके का उन्होंने बताया। तो तब जाके मैंने सोचा कि अब शायद मुझे भी वीडियोस बनाने का कह रही है माँ, और बहुत स्ट्रांगली इंट्यूशन हो रहा था। तो आप ना जब भी स्टॉक करते हो अपने पार्टनर को, ये नहीं कह रही हूँ कि आप बिल्कुल उन्हें देखो नहीं, आप मंथली वंस आप एक बार उनको देख सकते हो बिल्कुल, अगर आपकी बिल्कुल बात नहीं हो रही है और आपकी बात हो रही है तो आप पॉजिटिव रहो। लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, यदि बात हो रही है फिर भी, तो क्या कारण है, कौन सी सीख मुझे मिलनी है जिसके लिए ये लड़ाई झगड़ा हो रहा है, क्यों अंडरस्टैंड नहीं कर रहे मेरे पार्टनर मुझे, कहाँ मिररिंग हो रहा है, क्या मैं खुद को अंडरस्टैंड नहीं कर पा रही हूँ, कौन सा इशू है जिस पे मुझे अभी भी काम करना है। देखिए, दोनों को मिलके बहुत बड़ा पर्पस करना है, उसके लिए छोटी-छोटी चीज़ें अगर आ भी रही हैं, हर किसी के लाइफ में आती है प्रॉब्लम्स, लेकिन कुछ ना कुछ लर्निंग हर चीज़ से लेनी होती है और उस गलतियों से सीखना होता है और उस गलतियों को बार-बार रिपीट नहीं करना होता है। तो एनालाइज योरसेल्फ कि यहाँ पे लड़ाई हो रही है तो इसका कारण क्या है। नॉट ओनली मैं सिर्फ ये डीएफ के लिए बता रही हूँ, बल्कि डीएम को भी बता रही हूँ कि हो सकता है डीएम के अंदर की भी इश्यूज़ हैं जो बहुत ज़्यादा सरफेस पे आ रही हैं। कुछ चीज़ें डीएम को भी सुधारनी है तो कुछ डीएफ को भी सुधारनी है, और दोनों मिलके जब कोई काम करेंगे तभी तो सारी चीज़ें प्राप्त होंगी जो आप चाहते हो। सबसे पहले तो ये एक पवित्र रिश्ता है, बिल्कुल अनकंडीशनल लव, एकदम अनकंडीशनल लव है। इस प्यार को बयां नहीं करा जा सकता। मैं सिर्फ पिक्चर्स यहाँ पे दिखा रही हूँ, आप समझ पा रहे होंगे, है ना। लेकिन बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आप जितना अच्छा विजुअलाइजेशन करोगे अपने पार्टनर के साथ। पर्सनल गाइडेंस मेडिटेशन भी काफ़ी लोगों ने बनवाया है अपने पार्टनर को लव वाइब्रेशन भेजने का। जितना अच्छा आप पॉजिटिवली अपने पार्टनर के लिए सोच सकते हो उतना अच्छा सोचो।
उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा आपके पार्टनर के साथ आपका। ये वीडियो यदि डीएफ को भी मिल रहा है, डीएम को भी मिल रहा है, दोनों के लिए है कि दोनों भी एक दूसरे से, अगर आपको प्यार चाहिए अपने पार्टनर का तो आपको प्यार करना भी होगा अपने पार्टनर से। आप हमेशा अगर निगेटिव सोचोगे उनके लिए और आप चाहोगे कि वो मेरे लिए पॉजिटिव सोचे, वो मेरे लिए प्यार करे, वो मुझे एक्सप्रेस करे, तो नहीं होने वाला। आपको मिररिंग भी बहुत अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। तो ट्विन फ्लेम्स में मिररिंग कैसे होता है इसको डीप में आने वाले वीडियोस में मैं बताऊंगी। क्या आप चाहते हो कि मैं पूरी तरह से वापस आके आपके लिए गाइडेंस दूँ, यहाँ पे डिवाइन गाइडेंस जो भी माँ दुर्गा जो भी मुझे बता रही है, तो और वीडियोस बनाना चाहिए मुझे या नहीं, ये तो आप ही बता सकते हो। क्योंकि व्यूज़ अगर आएंगे, सब लोग देखेंगे तो मुझे भी बनाने का मन करेगा, और नहीं देखेंगे तो मेरा भी मन नहीं करेगा कि मुझे कोई गाइडेंस देना चाहिए यहाँ पे। ठीक है, तो आप लोग देखिए पूरा पूरा वीडियो हमेशा, और मुझे कमेंट में भी बताइए क्या आप चाहते हो कि मैं और वीडियोस लाते रहूँ आपके लिए। और आपके जो भी सवाल है, जो भी डाउट्स हैं, आप मुझे पूछ सकते हो, कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। और अगर आपको मुझसे बात करनी है, कांटेक्ट करना है, तो इंस्टाग्राम में या फिर मेरे ओल्ड नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, इंस्टाग्राम की आईडी मैं आपको दे दूँगी। Thank you so much everyone. आपको अगर जनरल क्वेश्चन पूछने हैं तो यही कमेंट में पूछिए, अगर पर्सनली कांटेक्ट करना है तो इंस्टाग्राम या फिर व्हाट्सएप पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you all, love you all, God bless you.